नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आपके astro mitra पर। और आज हम बात करने वाले हैं hatheli per grahon ke Sthan और उसके Prabhav के बारे में। तो अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो कृपया करके subscribe कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें। तो पिछले वीडियो में मैंने बात की थी कि हथेली पर kaun sa Grah किस स्थान पर स्थित होता है। तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा है वो जाकर उस वीडियो को देख लें, और जिन्होंने नहीं भी देखा है वो इस वीडियो के माध्यम से भी बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। तो चलिए आगे बात करते हैं। तो सबसे पहली उंगली जो तर्जनी जहाँ लिखी हुई है उसे हम इंग्लिश में इंडेक्स फिंगर भी कहते हैं। उसके नीचे का जो स्क्वायर नुमा भाग देख रहे हैं जिसके नीचे गुरु लिखा हुआ है, वो स्थान गुरु पर्वत का स्थान है। और गुरु से हम देखते हैं कि हमारी संपत्ति, हमारा ज्ञान, हमारा पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य सुख और धार्मिकता के बारे में हम जानते हैं। दूसरा जो उंगली है मध्यमा, जिसे बीच वाली उंगली कहते हैं, उसके नीचे का स्थान को हम शनि पर्वत का स्थान मानते हैं। तो शनि से हम क्या देखते हैं? तो शनि से हम सुख दुख, हमारे जीवन में क्या कामयाबी हमें मिलेगी, हम निराशावादी होंगे या आशावादी होंगे। तीसरी उंगली है अनामिका, जिसके नीचे सूर्य पर्वत होता है। सूर्य पर्वत से हम मान सम्मान, यश, सामाजिक हमारा रुतबा और सरकारी नौकरी जानते हैं। उसके नीचे, उसके बगल में जो उंगली है उसे हम छोटी उंगली यानी कनिष्ठिका कहते हैं। उसके नीचे का जो स्थान है उसे हम बुध कहते हैं। वो बुध पर्वत का स्थान होता है। बुध पर्वत से हम अपना कम्युनिकेशन स्किल जो हमें होता है और ज्ञान, शिक्षा, व्यवसाय, हम बिजनेस कर सकते हैं, बिजनेस में हम कैसे होंगे ये सब जानते हैं। बुध के नीचे का जो क्षेत्र होता है वो उच्च का मंगल होता है, उसे हम ऊर्ध्व मंगल भी कहते हैं। मंगल का हथेली में दो स्थान होता है, एक ऊर्ध्व मंगल, एक निम्न मंगल। तो ये उच्च का मंगल है। उच्च के मंगल से हम अपने जीवन में साहस, संतुलन, शक्ति और धैर्य के बारे में देखते हैं। उसके नीचे का पर्वत होता है चंद्र पर्वत। चंद्र पर्वत से हम यात्रा, कला, हमारी याददाश्त शक्ति, हम कितने कल्पनाशील हैं ये देखते हैं। उसके बाद आते हैं हम निम्न मंगल पर। तो निम्न मंगल वो पहली उंगली और गुरु पर्वत के नीचे और अंगूठे के शुक्र पर्वत के ऊपर का जो क्षेत्र है वो निम्न मंगल कहलाता है। निम्न मंगल से हम क्रोध, हिम्मत देखते हैं। उसके नीचे का जो क्षेत्र है वो शुक्र का क्षेत्र होता है। तो शुक्र का क्षेत्र से हम अपने जीवन में सुख, हमारा जीवन कैसा होगा, लग्जरी लाइफ, ये सब देखते हैं। उसके बाद हम आते हैं राहु पर। तो ये जो बीच का जो क्षेत्र है, जो सभी पर्वतों से घिरा हुआ है, वो राहु का क्षेत्र होता है। राहु के क्षेत्र से हम ये देखते हैं कि हम कैसे होंगे, अवसरवादी है। उसके बाद ये हमारे जीवन में परेशानी, जीवन में होने वाले उतार चढ़ाव के बारे में हमें बताता है। राहु के ठीक नीचे और कलाई के ऊपर केतु का क्षेत्र होता है। केतु से हम अंतर्ज्ञान, आकस्मिक धन की प्राप्ति, अध्यात्म जीवन में हमारा कैसा होगा, ये सब देखते हैं। तो आज का वीडियो यही समाप्त करता हूँ। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।